मुझे लगता है कि बिहार के विकास के लिए ऐसे कदम बिहार के मुख्यमंत्री जी ने उठाया है। राज्य में डबल इंजन की सरकार जब होगी तो बिहार का विकास होगा। लगता है कि तेजस्वी यादव जी को आप लोगों को पूछना चाहिए कि बिहार के उन, उनके माता पिता की सरकार पंद्रह साल रही है। पंद्रह साल में इस देश के राज्य के गरीबों को उन्होंने क्या किया? जो आज बहालियाँ हो रही है वो पूर्व सरकार में NDA के शासनकाल का ही विज्ञापन था। बिहार के अगर विकास हुआ तो NDA के शासनकाल में हुआ और इन्होंने थोथी दलील पेश करके बिहार के जनता को गुमराह करने का प्रयास कर रहे हैं। देखा होगा कि बिहार के मुख्यमंत्री आदरणीय नीतीश कुमार जी ने अपने मुखारबिंद से कहा है कि मैं जहाँ था वहाँ गुड फील महसूस नहीं कर रहा था, हम वहाँ से सरकार अच्छा संचालित नहीं कर पा रहे थे। सीट शेयरिंग का कोई समस्या नहीं है, सभी दल जो NDA गठबंधन का हम एक साथ हैं। आप देखे भी होंगे शपथ ग्रहण में सभी हमारे सम्मानित नेता एक साथ रहे। सीट शेयरिंग का यहाँ कोई समस्या नहीं है।
मतलब लोकसभा चुनाव में ये मान लिया जाए कि आप 40 की 40 सीट इस बार जीत जाएँगे, क्योंकि पिछले बार उनचालीस जीते थे।
ये जनता बोल रही है, ये नेता नहीं बोल रहे हैं। बिहार के तेरह करोड़ जनता, देश के एक अरब चालीस करोड़ जनता कह रही है मोदी है तो मुमकिन है, मोदी है तो गारंटी है।
कभी हमारा तो कभी तुम्हारा यार है, असली बेवफा तो nitish kumar है। कुछ दिन पहले भाजपा की तरफ से तरह तरह के जो है पोस्टर लगाए गए थे, जिसमें ये पोस्टर काफ़ी जो है चर्चित था। लेकिन अब nitish kumar RJD का साथ छोड़ करके बीजेपी और हम पार्टी के साथ मिलके NDA के की जो है सरकार बना ली है। कल शपथ ग्रहण भी हो गया, नौवीं बार जो है मुख्यमंत्री पद का शपथ मुख्यमंत्री nitish kumar ले लिए हैं। हमारे साथ बात करने के लिए बीजेपी के मुख्य प्रवक्ता janak chamar जी हैं। आप लोग कुछ दिन पहले हर जगह लिखे लिख रहे थे, कभी हमारा तो कभी तुम्हारा यार है, असली बेवफा बेवफा तो nitish kumar है। क्या लगता है अब nitish kumar साथ आए तो बेवफा है या बेवफा सब हट गया उसका टैग?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी किसी व्यक्ति विशेष की पार्टी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी बिहार के तेरह करोड़ जनता को कैसे रोटी कपड़ा मकान मिले, कैसे इज्जत सम्मान मिले, उसकी लड़ाई भारतीय जनता पार्टी लड़ती है। मुझे लगता है कि बिहार के विकास के लिए ऐसे कदम बिहार के मुख्यमंत्री जी ने उठाया है। राज्य में डबल इंजन की सरकार जब होगी तो बिहार का विकास होगा, जिसको उन्होंने ध्यान में रख करके ऐसा कदम उठाया है।
आप बिहार की विकास की बात कर रहे हैं, तेजस्वी यादव जी के साथ थे तो विकास नहीं सही से चल रहा था क्या?
मुझे लगता है कि तेजस्वी यादव जी को आप लोगों को पूछना चाहिए कि बिहार के उन, उनके माता पिता की सरकार पंद्रह साल रही है। पंद्रह साल में इस देश के राज्य के गरीबों को उन्होंने क्या किया? बिहार की जनता ने कांग्रेस मुक्त जब बनाया था और माता पिता की सरकार में तब्दील किया था, माता पिता की सरकार ने किस तरह से दोनों हाथ को बिहार के संपदा को लूटा था, आज बिहार की जनता देख रही है। तो मुझे लगता है कि तेजस्वी यादव जी को अपने माता जी के और पिताजी के शासन काल को बिहार के जनता को हिसाब देना चाहिए।
RJD वाले तो कह रहे हैं कि सत्रह साल में NDA के साथ nitish kumar रहे, जितना रोजगार नहीं दे पाए उतना हमने सत्रह महीने में दे दिया है, रिकॉर्ड तोड़।
मुझे लगता है कि तेजस्वी यादव जी को ये ज़रूर बताना चाहिए कि ये विज्ञापन कब का था। जो आज बहालियाँ हो रही है वो पूर्व सरकार में NDA के शासनकाल का ही विज्ञापन था। और जहाँ तक सवाल है नौकरी देने की, तो उन्होंने कई बार ये चीज़ को दोहराया है कि बिहार का अगुआ मुख्यमंत्री होते हैं और उप मुख्यमंत्री, मंत्री मुख्यमंत्री के अधीन होते हैं। तो जो होता है वो तो मुख्यमंत्री जी के माध्यम से ही होता है। ये दूर दूर तक कहीं किसी व्यक्ति विशेष का काम नहीं है। बिहार के अगर विकास हुआ तो NDA के शासनकाल में हुआ और इन्होंने थोथी दलील पेश करके बिहार की जनता को गुमराह करने का प्रयास कर रहे हैं। बिहार की जनता जान रही है कि आपके पंद्रह साल के शासनकाल में कम अल्प आयु में आपके पास अकूत संपत्तियां आ गई, इसके बारे में क्यों नहीं जनता को हिसाब देते हैं।
तेजस्वी यादव जी बोल रहे हैं कि खेल तो अभी शुरू हुआ है, क्या लग रहा है पिक्चर अभी बाकी है, अभी भी सरकार इधर उधर हो सकती क्या?
अब किस मकसद से बोल रहे हैं, मुझे लगता है कि ये सवाल का जवाब स्वयं तेजस्वी जी देंगे। मुझे लगता है कि उनसे आप लोग पूछेंगे तो इसका जवाब वही दे पाएंगे।
क्या एनडीए अलायंस गठबंधन का जो निर्माण nitish kumar जी ने किया, आप लोग ये देख करके डर गए क्या कि nitish kumar एनडीए अलायंस गठबंधन का नेतृत्व कर रहे हैं, इसलिए तमाम जो है बयानबाजों के बीच भी आपने जेडीयू को स्वीकार कर लिया। सम्राट चौधरी जी बोल रहे थे कि nitish kumar को सत्ता से हटा के ही पगड़ी खोलेंगे, लेकिन पगड़ी भी अभी बांधे हुए हैं, पगड़ी खोले हुए हैं, nitish kumar आ गए हैं। सवाल रहेगा कि nitish kumar को आप लोग ने एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन पगड़ी सम्राट जी नहीं खोले हैं, अंदर में अभी भी नाराज़गी चल रही है क्या?
आपने देखा होगा कि बिहार के मुख्यमंत्री आदरणीय nitish kumar जी ने अपने मुखारबिंद से कहा है कि मैं जहां था वहां गुड फील महसूस नहीं कर रहा था, हम वहां से सरकार अच्छा संचालित नहीं कर पा रहे थे। तो मुझे लगता है कि स्वयं मुख्यमंत्री जी ने इस दर्द को बयां कर चुके हैं, तो उस पर विशेष करके मुझे कुछ नहीं कहना चाहिए। मुझे लगता है कि स्वयं ये निर्णय मुख्यमंत्री जी ने लिया है।
आखिरी सवाल रहेगा, NDA के घटक दल जो हैं, जैसे चिराग पासवान जी की पार्टी हो गए, पशुपति कुमार पारस की हो गए, हम हो गए, उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी हो गई, तमाम जो NDA घटक दल है ये सभी NDA में शामिल थे, लेकिन अब जेडीयू भी आ गई है। सीट शेयरिंग को लेकर के बात बन पाएगी, क्या लग रहा है आगे?
यहाँ वो सीट शेयरिंग का कोई समस्या नहीं है। सभी दल जो NDA गठबंधन का हम एक साथ हैं। आप देखे भी होंगे शपथ ग्रहण में सभी हमारे सम्मानित नेता एक साथ रहे। सीट शेयरिंग का यहाँ कोई समस्या नहीं है। बिहार के तेरह करोड़ जनता को अच्छे रोटी, अच्छे कपड़ा, अच्छे मकान, अच्छे सड़कें, अच्छे शिक्षा, अच्छे स्वास्थ्य कैसे मिले, इसकी चिंता NDA के हमारे नेता करते हैं।
मतलब लोकसभा चुनाव में ये मान लिया जाए कि आप 40 की 40 सीट इस बार जीत जाएंगे, क्योंकि पिछले बार उनचालीस जीते थे।
ये जनता बोल रही है, ये नेता नहीं बोल रहे हैं। बिहार के तेरह करोड़ जनता, देश के एक अरब चालीस करोड़ जनता कह रही है मोदी है तो मुमकिन है, मोदी है तो गारंटी है। गारंटी का सर्टिफिकेट को दिया तो मोदी जी ने। बिहार में चालीस का चालीस और देश में चार सौ पार मोदी जी के नेतृत्व में इस बार जनता देखे। और जो यूपीए के लोग हैं ना, ख्याली पुलाव पका रहे हैं, उन लोगों की जमानत बचना मुश्किल हो जाएगा।
क्या लगे एंड nitish kumar के साथ आप जोड़ी चलेगी लंबी?
आपको क्या लगता है? विकास के लिए आए हैं, विकास हो रहा है, जनता को विकास चाहिए। मुझे लगता है कि लंबी पारी चलेगी।
तो हमारे साथ बात कर रहे थे janak chamar जी, इनका साफ तौर पे कहना है कि विकास के लिए हम लोग साथ आए हैं, विकास की जोड़ी लंबी चलेगी। साथ ही साथ इन्होंने कहा है कि आने वाले लोकसभा चुनाव में हम बिहार के जो है चालीस की चालीस सीट जीत करके नरेंद्र मोदी जी के झोली में डालेंगे। तो फिलहाल ये तो उसमें बताएगा, लेकिन इस खबर में इतना ही। आखिर देखते रहे Live Bihar. धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।